कि पहली बार आपने देश के किसी प्रधान मंत्री को देखा होगा आजादी के बाद का कि जो पहली बार अंतिम पैदान पर बैठे वे ब्यक्ति के साथ बैड करके योजनाओं की जानकारी भी ले रहा है और योजनाओं के क्रियानवेन की प्रगति को अपनी आखों से देख करके आगे क्या कुछ किया जाना है इसके बारे में आगामी कार योजना के साथ भी आपके सामने उपस्तित है और इस उसर पर भाईयों बैनों विक्षित भारत संकल्ब यात्रा beim sबके सामने हैं क लकासी नगर की यात्रा में और आज का सी के के ग्रामिन छेत्र में सेवा पुरीविधान सवहाचेत्र के इस बरकी गाओं में इस विक्सित भारत संकल्फ यात्रा में वोधी जी की कारंटी वाली गाड़ी सामने उन सभी लाभारतियों के साथ और यात्रा में उपस्तित अगरिक जी त плат फ्र shortcuts ने लाइव भी देखा होगा वद आंग पहली बार देखने को मिला है शेöt के अंदर प्हसले 30.97 के अंदर जो परिवर्तन देखने को मिला है यह परिवर्तन बिश्बाश का परिवर्तन भारत है और यहीं का देने की गारंटियर की गारंट जिसको लेकर के घाड़ी गांगाउं में विक्सित भारत के संकल्पों को लेकर कि आगे बढ़ रही है और इसलिए मेरा सबसे ब्यंडोद होगा कि इस विक्सित भारत संकल्प यात्रा की गाड़ी को हुआ जो गाओं गाओं में मोदी जी की गारंटी की गाड़ी बन रही है उसे लाभार्तियों के साथ संबाद बनाने के वी गाड़ी बन रही है और साथ साथ जो लोग अभी बंचित रहे हैं उन्हें देने की गारंटी विकेले भी वह गाड़ी वहां पर आई है उस अभिहान के करम में अगर हम जुड़ते हैं तो आगामी 25 वर्ष की जो कार योजना देश को दे रखी है कि 2047 में जाते जाते हम भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के रूप में स्तापित करके एक विक्सित भारत का निर्मान करेंगे और से विक्सित भारत के निर्मान के संकल्प के साथ हम सब अपने नागरी करतब्यों के साथ जुड़ करके उसे सफल बनाने में अपना यो करने के लिए स्वयम काशी में पढ़ा रहे हैं काशी में अपने पिछले नौ वर्सों में बदलती भी काशी को देखा है एक नई काशी एक अपनी प्रातन सांस्क्रिपिक वैभा को समेटे वे एक नए काया और कलेवर के साथ काशी का दर्सन दुनिया देख रही है और भाईयों बेनों उसी काशी के साथ आद उन्नीस हजार करोड़ों पे की प्रयोचनाओं का जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर का है और के हैं स्वास्ट्रक्चर के हैं आम नागरिक से जुड़ेवी तमाम अन्य योजनयाय उन्सभी योजनाओं का लोकारपन करने के लिए सलान्यास के लिए अदमिया प्रधान मंत्री जी का कासी में आगमन हुआ है इस हो सर पर एक बार फिर से आप सभी कासी वासियों की और स प्रदेश स्वास्यों की और से आदने प्रधान मंत्री जी के इस प्रवास के लिए और इस सौगात और पहार के लिए फिर दैसे आभार बेक्त करते हुए उनका स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ धन्यबाद जैहिल